तो भाई आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार अपने instagram username को चेंज कर सकते हो। देखो, इंस्टाग्राम में username most important role play करता है, क्योंकि इंस्टाग्राम पर एक नाम वाले बहुत सारे बंदे होते हैं और उन बंदों की भीड़ में से जो आप लोगों को अलग करता है वो आपका यूज़र नेम ही होता है। तो मैं तो ये कहूँगा, जब भी आप अपने यूज़र नेम को चेंज करो या फिर रखो तो ऐसा यूज़र नेम रखना जो बिल्कुल सिंपल सा हो, आपको बड़ी आसान से याद रह सके और दूसरे बंदे को आप बताओ तो वो बड़ी आसान से समझ सके। कहने का मतलब ये है, सिंपल सा यूज़र नेम सबसे बढ़िया रहता है। बाकी आप अपने यूज़र नेम को कैसे चेंज कर सकते हो मैं आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना। तो चलो शुरू कर लेते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो या फिर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल ऑन करो और इस वीडियो को लाइक करो। तो चलो मेरी मोबाइल स्क्रीन पर बाकी डिटेल मैं आप लोगों को वहां पर दिखाता हूँ। अपने instagram username को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन हो जाती है तो आप लोगों को राइट हैंड साइड बिल्कुल नीचे की तरफ आपकी इंस्टा डीपी का लोगो दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपका इंस्टा प्रोफाइल पेज आप लोगों के सामने ओपन हो जाता है। ऊपर की तरफ देखोगे तो आप लोगों को एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ से आप अपने इंस्टाग्राम नेम और यूजर नेम दोनों को चेंज कर सकते हो। तो यदि आपको Username change करना है तो सेकंड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर Username change करने का ऑप्शन आ जाता है। लेकिन नीचे की तरफ पढ़ोगे तो यहाँ पर साफ साफ लिख रखा है कि हम अपने यूजर नेम को 14 दिनों में केवल एक बार ही चेंज कर सकते हैं। यानी कि आज हमने अपने यूजर नेम को चेंज कर लिया तो नेक्स्ट 14 दिनों तक हम अपने यूजर नेम को चेंज नहीं कर पाएंगे। और दूसरी बात, हम उसी यूजर नेम को रख सकते हैं जो फिलहाल अवेलेबल होगा। जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं छप्पन बारह लिखता हूँ, एस यानी छप्पन बारह, तो ये यूजर नेम फिलहाल अवेलेबल नहीं है तो मैं इसको नहीं रख पाऊंगा। यदि मैं यहाँ पर ए सैनी छप्पन बारह और तीन लिख देता हूँ तो ये यूजर नेम फिलहाल अवेलेबल है और ऊपर जो टिक का निशान दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करूंगा तो मेरा Username change हो जाएगा। तो यही तरीका है जिसके जरिए आप अपने यूजर नेम को बड़ी आसान से चेंज कर सकते हो। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आप किस प्रकार अपने instagram username को चेंज कर सकते हो। बिल्कुल सिंपल से स्टेप्स हैं, इन स्टेप्स को जस्ट रिपीट करो और फिर आप अपने instagram username को बड़ी आसान से चेंज कर पाओगे। तो आज की वीडियो को खत्म कर लेते हैं। I hope आप लोगों को इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। यदि मिला है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना। तो मिलते हैं जल्द एक नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।